चैप्टर का नाम है आर्थिक विकास। आर्थिक मतलब किसी भी देश की आर्थिक वृद्धि, वही मतलब क्या होता है, आर्थिक विकास होता है। यहाँ पे हम फुल डेफिनेशन से देखेंगे। प्रत्येक व्यक्ति की हर सुबह अलग अलग होती है। कुछ लोग भौतिक सुख सुविधाओं से भरपूर जीवन व्यतीत करते हैं, परंतु विश्व के अधिकांश जनसंख्या जीवित अस्तित्व टिकाए रखने के लिए संघर्ष करती नजर आती हैं, जैसे कि गरीब लोग। गरीब के रूप में पहचाने जाने वाले इन लोगों के लिए भौतिक सुख सुविधा या आराम का कल्पना, यह आराम कल्पना का विषय होता है, यानी ये कह सकते हैं सपना जिससे होता है। ऐसी परिस्थितियां किस तरह उत्पन्न हुई, इन इस परिस्थितियों से बाहर कैसे निकले आदि ऐसे प्रश्नों के उत्तर यहाँ पे हम देखेंगे। तो पहला आर्थिक विकास। आज के आधुनिक युग में विश्व का प्रत्येक देश किसी देश के लिए क्या है, प्रयत्नशील विकास के लिए क्या है, प्रयत्नशील है। परंतु विकास मात्र आर्थिक वृद्धि से ही नहीं, अनेक पक्षों वाला सामाजिक परिवर्तन से की एक क्या है, प्रक्रिया है। जैसे कि भी सारी इंडस्ट्रीज वगैरह धीरे धीरे ओपन हो रही है कोरोना काल के समय में, लेकिन स्कूल वगैरह बंद हैं, तो इससे जो स्कूल के जो स्टाफ जो पढ़ाने वाले हैं उन सब पे गहरा संकट जो है वो मंडरा रहा है। तो ये कह सकते हैं इस समय हमारे देश की जो आर्थिक वृद्धि यानी जीडीपी जो है वो भी क्या हो चुकी है, कम हो चुकी है, क्योंकि ये सब आयात निर्यात सब कुछ क्या है, बंद हो गया है। आर्थिक विकास यह किसी भी देश की राष्ट्रीय आय में होने वाली वृद्धि को दर्शाता है। तो स्टूडेंट ध्यान रखना, आर्थिक विकास अर्थात क्या, किसी भी देश की राष्ट्रीय आय में होने वाली सतत वृद्धि को दर्शाता है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे अगला हम डेफिनेशन देखेंगे, आर्थिक विकास अर्थात क्या। तो पहला यहाँ पे दिया है देश की राष्ट्रीय आय में सतत वृद्धि होना, या मानी यानी हमारी जो नेशनल जो इनकम जो है उसके अंदर क्या होना, वृद्धि होना, और देश की प्रति व्यक्ति आय में भी क्या होना, वृद्धि होना, और लोगों के जीवन स्तर में सुधार होना। ये तीन जब होगा तब इसका मतलब क्या, हमारे देश का आर्थिक विकास हुआ है। तो पहला क्या, जो लोग जो जीते हैं उनके जीवन में सुधार होना, और दूसरा जो व्यक्ति जो प्रति महीना जो पगार कमाता उसकी पगार में वृद्धि होना, और चौथा हमारे देश की तीसरा हमारे देश की आय में सतत वृद्धि होना, अर्थात आर्थिक विकास कहलाता है। इस बात को आर्थिक विकास कहा जाता है। देश की कुल आय को राष्ट्रीय आय कहा जाता है, यानी जितना हम पैसा वगैरह टैक्स वगैरह जमा करते हैं उस सारी आय को क्या होता है यहाँ पे कह सकते हैं देश की आय कहा जाता है। राष्ट्रीय आय को देश की कुल जनसंख्या देश की कुल जनसंख्या से विभाजित करने पर प्रति व्यक्ति आय जो होती है वो हमें प्राप्त होती है। जबकि जीवन स्तर में लोगों को प्राप्त होने वाली सुविधाएं जैसे कि अनाज, कपड़ा, शिक्षा, स्वास्थ्य, वाहन व्यवहार सुविधा, आवास की सुविधा का समावेश होता है। भारत में आज़ादी के बाद राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति आय आय में वृद्धि होने से अनाज, कपड़ा, बिजली, शिक्षा, स्वास्थ्य, आवास आदि सेवाओं का उपयोग और सुविधाओं में वृद्धि हुई है। पहले की तुलना में उपयुक्त आवश्यकताएं आदि अधिक अच्छी तरह संतुष्ट होती हैं। अंततः कहा जा सकता है कि देश का आर्थिक विकास हो रहा है। इस प्रकार भारत जो है वो कैसा देश है, तो विकासशील देश है जो विकास अभी कर रहा है। देखते हैं भारत की राष्ट्रीय आय। भारत की राष्ट्रीय यानी जीडीपी 2011-12 और से लेकर 2015-16 के के भाव से लगभग यहाँ पे दिया हुआ है सतास सतासी लाख छत्तीस हजार, ठीक है, सतासी लाख छत्तीस हजार उनचास करोड़ थी, जो बढ़कर 2015-16 के अंदर एक लाख पैंतीस हजार मतलब एक सौ पैंतीस लाख सड़सठ हजार एक सौ बानवे रुपये, एक सौ बानवे करोड़ रुपए हो गई थी। कब? 2015 से 2016 के बीच में। यानी कह सकते हैं हमारा देश कितनी तेजी से प्रगति की ओर बढ़ रहा है। आर्थिक वृद्धि और आर्थिक विकास के बीच में अंतर क्या है? सामान्य रूप से आर्थिक वृद्धि और आर्थिक विकास दोनों शब्द वृद्धि को दर्शाते हैं, मतलब डेवलपमेंट को दर्शाते हैं, परंतु दोनों के बीच कुछ अंतर है। किसके? आर्थिक वृद्धि और आर्थिक विकास। विकास मतलब क्या? आर्थिक विकास हो गया, और वृद्धि मतलब क्या? अभी वृद्धि हो रही है, ऐसा कह सकते हैं। तो पहला इसके अंदर देखते हैं विकास की प्रक्रिया के आधार पर क्या है, तो आर्थिक विकास गुणात्मक और आर्थिक वृद्धि परिणात्मक है। आर्थिक विकास यह प्रथम अवस्था है, जबकि आर्थिक वृद्धि आर्थिक विकास के बाद की अवस्था है। यानी आर्थिक वृद्धि जो है वो क्या है? आर्थिक विकास के बाद की अवस्था, अर्थात आर्थिक वृद्धि। नंबर टू देखते हैं अब, अर्थतंत्र में होने वाले परिवर्तन के आधार पर, अर्थतंत्र में होने वाले नए संशोधनों के आधार पर उत्पादन में होने वाली वृद्धि क्या कहलाती है? आर्थिक विकास कहलाती है। उदाहरण दिए यहाँ पे, कृषि क्षेत्र में गेहूं, धान जैसी फसलों में नई बीजों की खोज होने पर उत्पादन में अनेक गुना वृद्धि हुई है। यह बात आर्थिक विकास को दर्शाती है। दूसरी तरफ जोत जमीन में वृद्धि होने से होने से उसे उसे आर्थिक वृद्धि कहा जाता है। यानी जोतने और जमीन में वृद्धि होने से उसे आर्थिक वृद्धि कहा जाता है। ये नंबर टू था आर्थिक विकास में होने वाले परिवर्तन पर के आधार पर। नंबर थ्री हमें दिया गया है अभी कि विकसित और विकासशील देशों के संदर्भ में, विकसित और विकासशील देशों के संदर्भ में दोनों के बीच अंतर पाया जाता है। विकसित देशों की राष्ट्रीय आय में वृद्धि आर्थिक वृद्धि कहलाती है, जबकि विकासशील देशों की राष्ट्रीय आय में वृद्धि क्या कहलाती है? आर्थिक विकास कहलाती है। तो ध्यान रखना आप इस सभी स्टूडेंट्स को, जैसे भारत जो है विकासशील देश है, ठीक है, हमारा भारत जो है वो विकासशील देश है। तो भारत विकासशील देशों की राष्ट्रीय आय में अगर वृद्धि होगी तो उसे आर्थिक विकास कहलाएगा, जबकि जो अमेरिका जैसे, अमेरिका चीन जैसे जो विकसित देश है उसकी राष्ट्रीय आय में अगर वृद्धि होगी तो वो आर्थिक वृद्धि कहलाती है। आगे देखते हैं विकासशील अर्थतंत्र के लक्षण क्या होते हैं। वो विकसित अर्थतंत्र और विकासशील अर्थतंत्र प्रति व्यक्ति की आय के आधार पर की अलग किए जाते हैं। यानी विकासशील अर्थतंत्र और जो विकसित अर्थतंत्र है दोनों की प्रति व्यक्ति की आय जो होती है उसके आधार पर दोनों में डिफरेंस यानी मालूम किया जाता है। विश्व बैंक के 2004 के विश्व विकास लेख में 735 डॉलर से कम प्रति व्यक्ति आय वाले आय में आने वाले देशों को विकासशील अर्थतंत्र के रूप में पहचाना जाता है। विकासशील अर्थतंत्र के लक्षण जो है वो निम्नानुसार तय किए गए हैं। यानी जो विश्व बैंक ने 2004 में एक विश्व विकास लेख आरेख मतलब प्रस्तुत किया जिसमें 735 डॉलर यानी एक इंसान जो है वो प्रति व्यक्ति 735 डॉलर अगर कमाता होगा प्रति व्यक्ति आय तो वो विक, विकासशील देश के अर्थतंत्र में उसकी गिनती होगी। ओके स्टूडेंट्स, तो देखते हैं यहाँ पे निम्नलिखित पॉइंट हम देखते हैं यहाँ पे। तो पहला पॉइंट हमें दिया हुआ है निजी प्रति व्यक्ति आय, यानी खुद की निजी प्रति व्यक्ति आय विकासशील देशों में राष्ट्रीय आय नीची होती है, जबकि जनसंख्या वृद्धि दर अधिक होने से प्रति व्यक्ति आय जो होती है वो नीची ही रहती है। नीची प्रति व्यक्ति आय के कारण जीवन स्तर जो होता है वो क्या होता है, नीचा होता है। यानी जो प्रति व्यक्ति आय जो अगर नीची होगी तो उसका जीवन स्तर भी कैसा रहता है, नीचा ही रहता है। जबकि राष्ट्रीय आय जो होती है वो राष्ट्रीय आय भी उस प्रति व्यक्ति आय की कम होने की वजह से राष्ट्रीय आय भी नीची ही रहती है विकासशील देशों की। दूसरा देखते हैं यहाँ पे, जैसे हमारा भारत ही विकासशील एक देश है। दूसरा पॉइंट, जनसंख्या वृद्धि। विकासशील देशों में जनसंख्या वृद्धि अधिक होती है। ऐसे देशों में जनसंख्या वृद्धि दर 2% अथवा तो उससे भी अधिक होती है। जैसे मान लीजिए अगर किसी देश की आबादी 100 करोड़ है तो अगले साल कितनी हो जाएगी, 102 करोड़ हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे दिया है। तो इस प्रकार उसके कह सकते हैं यहाँ पे प्रति व्यक्ति आय भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। भले प्रति व्यक्ति आय ज्यादा क्यों ना हो, क्योंकि पब्लिक बढ़ जाएगी तो सब में क्या होगा, उसका बंटवारा डिवाइड हो जाएगा, इसलिए। तो तीसरा यहाँ पे दिया है कृषि क्षेत्र पर अवलंबन। विकासशील देशों में कृषि मुख्य आर्थिक प्रवृत्ति होती है और देश के 60% से भी अधिक लोग रोजगारी के लिए कृषि पर निर्भर रहते हैं। देश की राष्ट्रीय आय में भी कृषि का योगदान लगभग 25% होता है। तो यहाँ पे कह सकते हैं ऐसे देश, ऐसे विकासशील देश जो जिनका मुख्य आर्थिक प्रवृत्ति क्या हो, कृषि पर आधारित हो, जिसमें देश, देश के अंदर 60% से अधिक लोग जो हैं वो रोजगार का जो रोजगार जो है वो कृषि पर निर्भर रहता हो। तो ऐसे देश की जो राष्ट्रीय आय में भी कृषि का योगदान लगभग 25% जितना होता है। अब नंबर 4 देखते हैं यहाँ पे, आय वितरण की असमानता, यानी कोई स्टू-, कोई, अ, वर्कर काम करता है उसकी पगार 7,000 है तो किसी के 8,000, तो ये कह सकते हैं आय वितरण की समानता यहाँ पे हम कह सकते हैं। विकासशील देशों में आय तथा उत्पादन के साधनों का बंटवारा असमान होता है। यह असमानता ग्रामीण यानी गांवों और शहरों दोनों क्षेत्रों में होता है। कह सकते हैं गांव में किसी को पगार कम मिलती है और शहरों में आने पर वही नौकरी करने पर पगार ज़्यादा मिलती है। देश के शीर्ष 25% से धनिक लोग यानी 20% जो है वो धनिक यानी पैसे वाले जो लोग होते हैं वो राष्ट्रीय आय का 40% हिस्सा रखते हैं। तो ध्यान रखना है स्टूडेंट्स कि द-, जो कोई भी देश हमारे जैसे भारत ही है तो उसमें 20% जो लोग जो धनिक पैसे वाले जो लोग जो, जो लोग होते हैं वो 40% हमारे जो राष्ट्रीय आय जो होती है उसका 40% हिस्सा उनके पास होता है, मतलब अपने पास वो जेब में, अ, सेविंग करके रखते हैं। और निम्न अनुसार के 20% गरीब लोग के पास राष्ट्रीय आय का केवल 10% हिस्सा ही वो रखते हैं। तो कह सकते हैं जमीन मतलब अमीर और गरीब में कितना डिफरेंस यहाँ पे होता है और कितनी उसके अंदर राष्ट्रीय आय भी कितनी का डिफरेंस यहाँ पे होता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि विकासशील देशों में आय और संपत्ति का केंद्रीकरण धनिक लोगों में हुआ नजर आता है। जैसे कि स्टूडेंट्स अब इस समय आप देख रहे होंगे हमारा देश क्या विकासशील देश है, साथ ही आपने देखा होगा कि इस समय अमीर और अमीर, अमीर होते जा रहा है और गरीब और क्या है गरीब होते जा रहा है। तो इसी प्रकार कि जो देश की जो आय जो होती है वो संप-, संपत्ति का केंद्रीकरण यानी पैसा जो होता है वो सिर्फ केवल अमीर लोगों के पास ही मतलब नजर हुआ आता है। नंबर 5 बेरोजगार दिया हुआ है। बेरोजगारी विकासशील देशों का क्या होता है महत्वपूर्ण लक्षण होता है। जैसे कि हमारे इंडिया में भी कह सकते हैं लोगों के पास डिग्री तो बहुत है लेकिन फिर भी लोग क्या हैं बेरोजगार हैं। यहाँ तक कि सरकारी जो पोस्ट उसमें भी बहुत सारी सीटें खाली हैं लेकिन फिर भी गवर्नमेंट जो है उसमें भर्ती करती नहीं है। इन देशों में बेरोजगार का प्रमाण कुल श्रमिकों की संख्या के 3% से भी अधिक होता है। यानी इस बेरोजगारी का प्रमाण जो होता है वो श्रमिक की संख्या से 3% से भी क्या होता है अधिक होता है, तीस परसेंट, अ, तीन परसेंट से भी अधिक होता है। इन देशों में बेरोजगारी भिन्न भिन्न स्वरूपों में जैसे मौसमी बेरोजगारी, छुपी बेरोजगारी, औद्योगिक बेरोजगारी आदि पाई जाती है, जो लंबे समय की बेरोजगारी होती है। जैसे मौसमी बेरोजगारी मतलब अर्थात क्या, जैसे कि कड़िया मजदूर वाले बारिश में उनका काम बंद हो जाता है। छुपी बेरोजगारी मतलब कभी कमाते हैं, कुछ महीना कमा लिया कभी नहीं कमाया, ठीक है। औद्योगिक बेरोजगारी जैसे मान लो कभी तेजी आ गई, दो, दो, जो, जो लोग धंधा करते हैं, ठीक है, मान लीजिए उद्योग में मंदी आ गई तो वो क्या हो गया, उनकी औद्योगिक बेरोजगारी हो जाती है। इस प्रकार लंबे समय के लिए बेरोजगार, बेरोजगारी उनकी होती है।
नंबर सिक्स, गरीबी। गरीबी विकासशील राष्ट्र का एक लक्षण होता है जो लोग अपनी प्राथमिक अवस्थाएं जैसे कि अनाज, कपड़ा, आवास, शिक्षा और स्वास्थ्य आदि पूरा ना कर सकें, उन्हें गरीब कहा जाता है। तो स्टूडेंट्स ये ध्यान रखना, विकासशील राष्ट्र जो होगा, ठीक है, उसका एक महत्वपूर्ण लक्षण होता है गरीबी, जिसमें भारत भी है। जो लोग अपने प्राथमिक आवश्यकता जैसे कि अनाज, कपड़ा, आवास, शिक्षा और स्वास्थ्य जैसी जरूरतमंद चीजों को पूरा ना कर सके, उन्हें हम गरीब कहते हैं। विकासशील देशों में ऐसे लोगों की कुल जनसंख्या का लगभग तीसरा भाग होता है, यानी एक तिहाई भाग होता है। जैसे कि हमने यहाँ पे एक एग्जाम्पल पर गोल बना लिया, इसको आपको क्या करना है स्टूडेंट, तीन पार्ट में इसे हमें क्या करना है, डिवाइड कर देना है, ठीक है। तो ये कह सकते हैं इसका एक तिहाई भाग जो होता है वो क्या होता है, गरीब विकासशील देशों के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है, इतना होता है। उसके बाद नंबर सेवन हमें दिया है द्विमुखी अर्थतंत्र। अर्थतंत्र। विकासशील देशों में अर्थतंत्र का स्वरूप द्विमुखी पाया जाता है। एक तरफ ग्रामीण क्षेत्रों में पिछड़ी कृषि पद्धति, पुरानी यंत्र सामग्री, रूढ़िचुस्त सामाजिक ढांचा, कम उत्पादन पाया जाता है। वहीं दूसरी तरफ शहरी क्षेत्रों में आधुनिक उद्योग, नई उत्पादन पद्धति, आधुनिक यंत्र, वैभवी जीवन शैली पाई जाती है। तो द्विमुखी अर्थतंत्र इसे क्यों बोलते हैं? क्योंकि विकासशील देशों के अंदर गांव में कह सकते हैं आप, वहाँ पर टेक्नोलॉजी वगैरह, पावर वगैरह की सुविधाएं बराबर नहीं होती है। जबकि अगर शहर में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे एक आपको मॉडर्न आपको उद्योग देखने मिलेगा, नई उत्पादन पद्धति मिलेगी, आधुनिक यंत्र, और वहाँ की जीवन शैली भी आपको बहुत ही अच्छी देखने को मिलेगी। तो इसे ये कहते हैं द्विमुखी अर्थतंत्र। आठवां दिया है मूलभूत अपर्याप्त सेवाएं। विकासशील मतलब विकास के लिए अनिवार्य मूलभूत सेवाएं जैसे कि शिक्षा, परिवहन, संचार, बिजली, स्वास्थ्य, बैंकिंग आदि का ऐसे अर्थतंत्र में कम विकास होता है जो देश के विकास के लिए क्या होता है, अवरोध बनता है। यानी किसी भी अगर देश को विकास करना हो तो सबसे पहले उसे अपने शिक्षा यानी एजुकेशन डिपार्टमेंट, परिवहन यानी ट्रैवलिंग क्षेत्र, संचार, टेलीविजन वगैरह कह सकते हैं, बिजली वगैरह और स्वास्थ्य, बैंकिंग जैसे अर्थतंत्र में क्या उसको सबसे अधिक विकास करना होगा, तब जाके वो देश के विकास में अवरोध नहीं बनेगा। तो ये मूलभूत अपर्याप्त सेवाएं हैं जिसकी वजह से देश क्या रहते हैं, उनका विकासशील मतलब विकास नहीं हो पाता है। ओके स्टूडेंट्स, कुछ अब यहाँ पे नवा पॉइंट दिया, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का स्वरूप। विकासशील देशों में विदेशी व्यापार का स्वरूप और ढांचा अलग पाया जाता, अलग अलग पाया जाता है। ये देश मुख्यतः कृषि उत्पादों और बगीचे की उपज, कच्ची धातु कच्ची धातु को क्या करते हैं, निर्यात करते हैं, वो भी सस्ते दाम में। जैसे हमारा इंडिया बाहर कुछ भी एक्सपोर्ट करता है, क्योंकि हमारा वहाँ ज़्यादातर कच्चा माल क्या यहाँ से इस बाहर एक्सपोर्ट किया जाता है। जैसे कि चीन, चीन से हम क्या करते हैं, माल वगैरह सब वहाँ से क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, जबकि कच्चा माल वो हमारे पास से ले जाता है और उसे फिर जब वो बनाकर और जब पक्का बनाता है मतलब यहाँ पे फिर हम उसे क्या करते हैं, उसे वापस हमारा माल खरीदते हैं, फिर वो ऊंचे दामों में हमसे हमें देता है। उसका रीज़न क्या, हमारे पास टेक्नोलॉजी कम है, उसके पास टेक्नोलॉजी ज़्यादा है। इस प्रकार निर्यात की मांग कम होती है और भाव क्या होता है, नीचा होता है, जिससे निर्यात में आय कम होती है, जबकि आयात औद्योगिक उपज और यंत्र सामग्री का होता है। मतलब जैसे हम, मैंने आपको बताया सेम यहाँ से कच्चा माल जाता है चीन से, फिर वापस क्या था, चीन वाले जो होते हैं हमें पक्का माल बना के हमें वापस हमारे इंडिया के अंदर वापस वही चीज़ आता है। तो जो चीज़ हमें मिलती है एक रुपये की हम बेचते हैं यहाँ से चाइना, वो चीज़ वो लोग हमें दस रुपये की देते हैं। इन वस्तुओं का भाव अधिक होने से आयात के पीछे खर्च अधिक होता है। इस प्रकार विकासशील देशों के लिए विदेशी व्यापार की स्थिति प्रतिकूल होने से देश का विदेशी कर्ज जो होता है वो क्या होता है, बढ़ता है। यानी जैसे कह सकते हैं विश्व बैंक से जो भारत ने कर्जा लिया वो कर्ज क्या होता है, इससे और बढ़ता है। इस प्रकार विकासशील देशों में मुख्यतः ऊपर दी गई दिए गए लक्षण पाए जाते हैं। जो नौ लक्षण हमने देखे वो सारे लक्षण को आपको एक एक पॉइंट बाय पॉइंट याद कर लेना है। भारत विकासशील राष्ट्र होने से ऊपर के लक्षण कम या अधिक मात्रा में भारत पर लागू पड़ते हैं। यानी कोई लक्षण जो है वो अधिक मात्रा में देखने को मिलता है और कोई लक्षण जो है वो कम मात्रा में भारत में लागू पड़ता है, क्योंकि भारत भी एक विकासशील देश की गिनती में आता है। अब अगला टॉपिक हमारा दिया आर्थिक और अनार्थिक प्रवृत्ति क्या। तो भारतीय अर्थतंत्र का परिचय प्राप्त करने से पहले हम आर्थिक और अनार्थिक प्रवृत्ति का अध्ययन करेंगे। आर्थिक प्रवृत्ति क्या होती है? तो आय प्राप्त करने या खर्च करने के उद्देश्य, उद्देश्य, उद्देश्य से की जाने वाली प्रवृत्ति को आर्थिक प्रवृत्ति कहते हैं। उदाहरणार्थ किसान, कारीगर, व्यापारी, शिक्षक आदि की प्रवृत्ति आर्थिक प्रवृत्ति कहलाती है। तो ध्यान रखना है यहाँ पे आर्थिक प्रवृत्ति अर्थात क्या, तो आय प्राप्त करने या खर्च करने के उद्देश्य से की जाने वाली प्रवृत्ति को आर्थिक प्रवृत्ति कहा जाता है। इसमें आते हैं किसान, कारीगर, व्यापारी, शिक्षक, ये सब आर्थिक प्रवृत्ति में मतलब इनके, इनकी गिनती होती है। अनार्थिक प्रवृत्ति, जिस प्रवृत्ति का उद्देश्य आय प्राप्त करना या खर्च करना ना हो तो उस प्रवृत्ति को अनार्थिक प्रवृत्ति कहते हैं। उदाहरण, उदाहरण के लिए माता अपने बालक की देखभाल करे, व्यक्ति समाज सेवा का कार्य करे आदि अनार्थिक प्रवृत्ति जो क्या करते हैं, कहलाते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, अनार्थिक प्रवृत्ति मतलब माँ बाप जो है वो अपने बच्चों की जो सेवा करते हैं, देखभाल करते हैं, अथवा तो कोई ट्रस्ट जो होता है किसी व्यक्ति के सेवा का कार्य करता है, तो ये अनार्थिक प्रवृत्ति कहलाता है।
आगे दिए है भारतीय अर्थतंत्र का ढांचा। अर्थतंत्र में होने वाले विविध असंख्य आर्थिक प्रवृत्ति या विविध व्यवस्थानों को तीन प्रकार, तीन मुख्य विभागों में बांटा गया है, जिसमें पहला प्राथमिक क्षेत्र, माध्यमिक क्षेत्र और तीसरा सेवा का क्षेत्र। आर्थिक प्रवृत्ति में इस प्रकार के वर्गीकरण को व्यावसायिक ढांचे के रूप में पहचाना जाता है। इन तीन विभागों और उसमें समावेश होने वाली प्रवृत्ति की चर्चा हम निम्न अनुसार करते हैं। तो पहला प्राथमिक क्षेत्र। अर्थतंत्र के इस विभाग में कृषि, कृषि के साथ जुड़ी हुई प्रवृत्ति जैसे कि पशुपालन, पशु संवर्धन, मत्स्य उद्योग, मुर्गी बतख पालन, जंगल कच्ची धातु की खुदाई आदि प्रवृत्ति का प्राथमिक विभाग के अंदर समावेश होता है, मतलब जो हमारी प्राथमिक जरूरत है। तो कह सकते हैं कृषि और कृषि से जुड़े हुए सभी प्रवृत्ति जैसे पशुपालन, पशु संवर्धन, मत्स्य उद्योग, मुर्गी बतख पालन, जंगल, कच्ची धातुओं की खुदाई, ये सब प्राथमिक क्षेत्र का, प्राथमिक क्षेत्र के अंदर इनका समावेश होता है। दूसरा पॉइंट दिया माध्यमिक क्षेत्र। इस विभाग से छोटे बड़े आधारभूत उद्योगों, निर्माण कार्य आदि प्रवृत्ति का समावेश होता है। यह विभाग उद्योग के रूप में जाना जाता है। यानी माध्यमिक क्षेत्र मतलब क्या, उद्योग कह सकते हैं आप, सिंपल सा याद करने के तौर पर, जिसमें पिन से लेकर बड़े-बड़े यंत्रों तक के उत्पादन का समावेश होता है। यहाँ तक कि जिस कंपनी के अंदर उद्योग छोटी सी सुई तक बनती होगी तो वो भी उसका समावेश किस में आएगा, माध्यमिक क्षेत्र के रूप में उसका, उसमें मतलब के रूप में जाना जाएगा। उसके बाद तीसरा हमें दिया हुआ है सेवा का क्षेत्र। इस विभाग में अनेक विध सेवाओं का समावेश होता है। ऐसी सेवाओं में व्यापार, संचार, वायु तथा समुद्री मार्गों, समुद्री मार्गों, शिक्षण, स्वास्थ्य, बैंकिंग, बीमा कंपनी, परिवहन, मनोरंजन आदि कार्यों का समावेश इस क्षेत्र के अंदर होता है, क्योंकि वहां पे वो क्या करते हैं, सेवा करते हैं, भले वो लोग पैसा लेते हैं। तो हमने देख लिया व्यापार हो गया, संचार हो गया, वायु हो गया, समुद्री मार्ग, शिक्षण, स्वास्थ्य, बैंकिंग, बीमा, यानी बाकी जितनी भी चीजें जो बचती हैं प्राथमिक और माध्यमिक के अलावा, वो सारी चीजों का समावेश सेवा के क्षेत्र में होता है। सामान्य रूप से विकासशील देशों में प्राथमिक क्षेत्र का प्रभुत्व यानी कह सकते हैं वर्चस्व बहुत अधिक होता है। रोजगारी तथा राष्ट्रीय आय में प्रारंभिक क्षेत्र का हिस्सा सबसे अधिक होता है, जैसा कि भारत कह सकते हैं। परंतु जैसे जैसे आर्थिक विकास होता है वैसे वैसे प्राथमिक क्षेत्र का और माध्यमिक और सेवा के क्षेत्र की यहाँ पे सेवा क्षेत्र की सापेक्षता में घटता जाता है और उद्योग क्षेत्र में सेवा के क्षेत्र की व्यापकता बढ़ती जाती है। यानी कह सकते हैं प्राथमिक विभाग की वहां पे जो वर्चस्व जो होता है वो धीरे धीरे घटता।